दोस्तों आज मैं आपको Google Ads Keyword Planner Free Tool की बात करने वाला हूँ आप कैसे Google Ads Keyword Planner से Low Competition Keyword को Find करेंगे और उसको Download करके कैसे Copy करेंगे मैं आपको Step by Step बारी की से बताऊंगा अगर आप एक यूटुबर है एक ब्लोगर है तो आपको ये वीडियो बहुत helpful होगा मैं आपको आज ओवला तरीका बताऊंगा जिससे कि आप कितना भी चाहिए Low Competition Keyword को एक शाथ Find कर सकेंगे तो इसके लिए मैं Mobile Screen में आपको Step by Step बताऊंगा आप अपना Mobile से आपना YouTube चैनल या ब्लोग के लिए Keyword को Find कर सकेंगे तो दोस्तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते मैं हूँ विवेक और आप देख रहा है बेना Online Take दोस्तो अगर आप मेरा चैनल में आज पहले बार आया है तो सबसे पहले मेरा चैनल को सब्क्राइब कर लो और शाथी बेल आइकन घंटा को दबा दो और वीडियो सही लागेगा तो एक लाइक जरूर करके जाना मैं आपको keyword को find करके और उसको copy case से करना है आपको विल्कुल step by step मिलेगा इस वीडियो में तो सबसे पहले आप क्या करना है गोगल chrome को open करें जैसे आप chrome browser को open करेंगे तो आपका सबने खुल के कुछ इस type का interface आ जाएगा इसमें आपको shop से ओपोर दाने तरोब आपको मिलेगा 3 dot ए 3 dot में क्लिक करके ये जो desktop site देख रहा है इसमें आप क्लिक करके 8 tick mark लागा लीजिए उसके बाद क्या करना है search box में लिखना है google ads जैसे google ads लिखके search करेंगे तो आपका सबने एक नया window खुल के आ जाएगा इसमें आपको क्या करना है शब से ओपोर ही एक link मिलेगा इस link का ओपोर क्लिक कर दीजिए जैसे आप इस link पे क्लिक करेंगे तो आपका सामने दूसरा एक page खुल के आ जाएगा आप देख सकते हो दूसरा ये बाला page आपका सामने खुल के आ जाएगा आभी क्या करना है आपने ये ओपोर में sing in का जो एक बटन देख रहा है sing in पर क्लिक करें जैसे आप sing in पर क्लिक करेंगे आपका सामने एक नए पेज और खुल के आ जाएगा अब ही आप देख रहा है ये एक page खुल के आ रहा है ये page खुलने में आपको 40 से 45 सेकेंड तक लग सकता है तो इसको आप अच्छी तरफ से खुलने दीजिए उसके बाद बाद बलस टेप में आपको बता देंगे ये देख सकते हैं दोस्त आपका सामने एवाला पेज खुल के आ गया अब ही आपको क्या करना है आपको ओपोर में एक की का अप्सान नजरा रहा है ये आपको मैं देखा देता हूं ये जो लिखा हुआ है तूलस एंड सेटिंग इसका ओपर आप क्लिक कर दिजे जैसे आप इसका ओपर क्लिक करेंगे एक पॉप आप खुलके आजाएगा आपका सामने इसमें आपको शब से नीचे मिलेगा प्लानिंग प्लानिंग का उपर दुबरा क्लिक करें जैसे आप प्लानिंग का उपर क्लिक करेंगे तो आपका सबने चार आप्षन खुल के आ जाएगा इसमें आपको दूसरी नंबर में मिलेगा keyword planner keyword planner का ओपर click कर दीजे जैसे आप keyword planner का ओपर click करेंगे तो आपका समने और एक नया page खुलके आ जाएगा यह देख सकते हैं आपका समने एबला page खुलके आएगा इसमें आपको क्या करना है दो option है यह बाये तरफ जो option आपको मिल रहा है इस option पर यह जो option है इस पर click करें इसमें जैसे आप click करेंगे तो आप आपको यह page खुलके आजाएगा आपको इसका अपोर type करना है आपका जो भी keyword है इसका आपर टाइप कर दीजे चलिए मैं फिलाल एक keyword को type कर देता हूँ I C I C I Net Banking जैसे आपका keyword type हो जाता है तो आपको इसको ओपर का तरोब उठाना है और इसमें आपको result जो लिखा है result का ओपर क्लिक कर देना है जैसे आप इसको ओपर क्लिक कर देंगे आप देख रहा है आभी नीचे बहुत सरे keyword आपका आ जाएगा यह देख सकते है बहुत सरे keyword इसमें आपका आ गया है यह आप फास्ट वाला keyword को देख सकते हो यह 1 million से 10 million तक अरे low competition है उसके बाद ICI bank logging यह 100K से 10 million तक यह सारे keyword आ रखा low competition है आप देख सकते हो सभी low competition है इसमें आपको medium high competition बहुत सरे keyword आ सकता है लेकिन आपको चाहिए low competition तो low competition keyword को आप एक एक करके ऐसे करके select कर सकते आप जैसे मर्जी ऐसे करके select कर सकते तो चलिए आप चाहिए तो सभी keyword को भी एक शाथ select कर सकते एक शाथ select करने के लिए keyword by relevance इसका उपर click कर दीजे तो आपका सभी keyword इसमें select हो जाएगा जैसे आपका सभी keyword select हो जाएगा आप देख सकते हैं 200 keyword select है और select all 5, 6, 3 आपको चाहिए 5, 6, 3 यह जो keyword find करके दिया यह सभी keyword को चाहिए तो आप इसका उपर भी click कर देंगे तो आपका 5, 6, 3 यह जो है 5, 6, 3 keyword select हो चुका है अब इस keyword को आपने क्या करना है डाउनलोड करना है डाउनलोड के लिए आपको यह डाउनलोड का option नोजर आ रहा है यह डाउनलोड का अपर आप click कर दिजे जही से आप डाउनलोड का अपर click कर देंगे आपका समने यह वाला page खुल के आएगा इसमें आपको क्या करना है नीचे जो download लिखा है download का अपर click कर दिजे और आप देख सकते हैं डाउनलोड हो रहा है और डाउनलोड हो गया अभी आपको क्या करना है open पर click करें जही से आप open पर click करेंगे यह Microsoft जो app है इसका हंदर एक keyword जाके save हो जाएगा इसलिए आपका mobile में अगर Microsoft यह app download नहीं है सबसे पेले इस app को आप download कर लिजिए आप देख सकते हैं सबी keyword इसमें आ चुका है अभी इस keyword को आप कैसे copy करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ इसके लिए आप देख रहा है इसके लिए आप देख रहा है A, B, C, D ऐसे अलग-अलग group में divide कर रहा है तो A number में जो है आपको सबी keyword मिलेगा तो आपको थोड़ा मैं बढ़ा के देखा देता हूँ इसको आप बढ़ाने के लिए A का उपर क्लिक करें यह double line जोई से आएगा इसको आप खिसके बढ़ा सकते हैं और keyword को अच्छी तरफ से आप पढ़ सकते हैं जैसे आपको मनले शवी keyword को कॉपी करना है तो आपने क्या करना है यह शवी keyword को कॉपी करने के लिए आपका इस टाइम को ओपर में एक पॉप आप आजाएगा इसमें आपको एक कैची का निशन मिलेगा बाहे तरोब आपका इस शवी keyword आपका keyword में clip हो गया कॉपी हो गया आप क्या करना है आपना notebook में जाना है और इसको आप copy कर देंगे जैसे मैं करके आपको देखा देता हूँ इससे मेरा notebook खुल गया मेरे को इस शवी keyword को कॉपी करना है यह देख सकते हो थोरा सा press करके मैं इसको paste कर दूँगा तो यह शवी keyword इसको पर आ गया आप देख सकते हो शवी keyword इसमें आ गया ठीके यह ओपर में जो आया है इसको आप काड़ दीजीए यह काड़ गया ठीके अभी इस keyword का अंदर से आपको जो भी क्योड चाहिए उस क्योड को आपने ऐसे कॉपी करके आपना ब्लोग या कोई आपका यूट्यूब चैनल जहां पार भी है आप उस पे आप यूज कर सकते हैं यह बहुत आशान तरीका है लो कमपेटिशन क्योड को आशान इसे कैसे फाइन करना और कॉपी करना तो आ मैं आपको अच्छी तरफ से समझा दिया है अगर यह वीडियो आपको सही लागा काम आया तो एक लाइक जरूर कर देना और हो सके तो मेरा चैनल को सब्क्राइब कर लेना क्योंकि मैं इसी तरह बहुत सारे वीडियो लाते राता हूं आपका कभी ना कभी काम आ जाएगा थैंकियो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में